पूरे श्रोता भाई वेनों से केवल इतना सनेवेदा नहीं कि जिस भूमी को जिस मकान को जिस जमीन को जिस जाएजैद को आप बनाना चा speaks जिस प्लांट को आप निरमध करना चाहते कई कई घर से किराय के अत्वी में डिते तो अच्छा दिते जब के बुजर्ग के ते शेंति नहीं हूना विए वह सुखर्स्ती शेय। उसके बाद भी आनंद के अनूबहती नहीं है उसके बाद भी हमेसा ढोना केवल सुक्का होता है घरासा घर में चार लोग रहे हैं पर चारों के मूँ भगोने जेसे रहते हैं एक टपेले जयaltet समूँ एक खाली जेस ने हो एक बलटोई जे समूँ तो पोई बोलने को तैयार ने क्योंकि जब जब बोले तो बरतन की अब आजा तो बोले एक माँ बेठी टीवी के सामने एक माँ बेठी एक सोफ़े बेठा बोले ही नहीं आप पर यह वह सुह स्क गयां का इन लोगों के मैं से जाते हैं घृऑ हम बड़े ब्रुप्न को साहिया आप ने मगान का निर्मान कराया वास्तु सास्ती को बुलाया इंजिनियर को बुलाया सब खेकेगार को बुलाया सब बुलाकर मकान प्लाट्स जमीन जायदा सब की अव्ject हर पांधा तीन दिन तक एक गाए को उस प्लाट पर बांग तर चारा खिलाते ना पास्तु सास्त्री को बुलाने की जरुवत पड़ती ना कभी सम्रध्धी की ना सुख की जरुवत पड़ती त्योंकि गाए उस जगह से सारी इंद्रियों को आनंदित देकर सुख प्रदान कर और लिए उस जगह के सारी रोग बिमारी तष्ट तकलीप दुख को घुमाता की जैसे जगत में कोई नहीं हो सकता हाथ में घड़ी नहीं बांती गव्माता पर चार वजे आपके रोटी मिलती है तो चार वजे खड़ी मिल जाती है तीन वजे भोजन मिलता है तो तीन वज और दोगे तो देड़ बजे ही मिलेगी एक बच पर 20 मिनित पर ही मिलेगी कोई घड़ी नहीं बानती फिर बी समय पर आ क्यों कि भगवानमे उसको ऐसा बनाया है तेतिस कोटी देवताओं ने इसा विराजवान कर दिया है कि जगत का वखलेण कर सकती है उसका एक एक अंश जीव का कल्यान करने वाला है एक एक अंश जगत का उद्धार करने वाला है कर हम शो और हम ये बात की युग में हम कुछ बूल रहें कि अब सुछते क्या हुआ है। वो पता देगा सब कुछ पता रहा उसे बार भी लोगर उसे नहीं कि झोड़ें पिर चलो तो चलो किसी बाबा जो की भोज रहा थी जो एसा घुंगों को बताता है कर उसकी धिन जाकर पूछ लिया बताओ बाबा जी हुला कि अमारे हमें रमें सhांथी नहीं तो बाबा जी एकी वाद बोले तेरे घर का है जिसने कुछ कर दिया अब इसको याद आया पंदरा दिन पहले मेरी जेठानी से लड़ाई हुई थी उसी नहीं कुछ कर रहा हो अब बताओ बाबा जी ने आपस में ऐसा बीज बो दिया कि घर और जुड़ा हुआ था तो नहीं है कि कोई आपका बुरा कर दे किसी की सामर्द्यता नहीं कि संसार में किसी की सामर्द्यता नहीं कि आपका बुरा कर दे बस आपका बुरा आपका किया हुआ कर्म करता कोई दूसरा नहीं कर से एक नेबू गिर गया धरवाजे पे तो चौजा दिन तक नहीं नहीं कुन पठके गया मेरे को तो तीन दिन से संका होरी पड़ोसन अब बता जब केमरे में देख लिया तम मालूम पड़ा विचारा साइकिल वाला सजी लेके जा रिया था उसके घर पे और निबू पोले थीन से टफक भी तब सुकुन मिला कि ये निबू तब सोई आराम से की चाहे तुम परवत उठाने वाला चौत वाला ह। DUG आखाे लंका गहन करने वाला लगाओ चाहे राम नम को संजीवन देने वाला लगाओ चाहे मोन मुद्रा में लगा जाहे श्ठूति में लगा चाहे भजन में लगा दो हनमान जी का कोई भी चित्र लगता है तो ना पूरा में लगेगा ना पस्ची में लगेगा ना दक्षिन में लगेगा हनमान जी अगर चित्र लगता है तो उत्तर की दिवाल में दक्षिन को देखते हुए लगता है केवल एक ही स्थान जैसे पूर्वजों की चित्र को पित्रों की चित्र को गए हुए हमारे जीवों के चित्र को जक्षिन में विराजमान किया जाता है उसी तरह हनमान को उत्तर में विराजमान करकर दृष्टी जक्षिन में कर दिया कि अन्मांजी के जीतने फोटो होते हैं उसफोर किवल दक्षण जिस्षा में लगा उत्तर तte समय लगा विठाते निए जुक्रटी की और उनकी द्रिश्डी होना चाहिए दक्षण की और का क्वां कोना चाहिए क्यों महाराओ अगर व्यक्ति के जीवन में कोई बीमारी आने वाली है व्यक्तिक के जीवन में कोई रोग आने वाला है व्यक्तिक के जीवन में अगर कोई परिशानी आने वाली है व्यक्तिक के जीवन में कोई एक्सिडेंट का योग भी बनने वाला है तो शास्त्र करता है वो दिशा दक्षण से ही बनता है कि यहां संपूर्ण परिवार के साथ यमराज अपने आनंद में निवास करते हैं और जब हमारे गर में हम यह नहीं करें कि आप धनमान जी का फोटो लगा हम यह भी नहीं करें कि रोग बिमारी प्रिश्ट दुख तकलीफ में आपको लाग मिला कि नाम हनमान जी ने केवल तक्षण दिश्टा की और अगर मुक करकर हमने विराजमान कर दिया फोटो ही विराज दिया हम यह नहीं कहेंगे आप से क्या पजार से फुटो को इसके लाग फिर लगा नहीं आ अजया है मारज कि शंकर भगवान के उपर जो जल चड़ाया जाता है उसकी जलाधारी उत्तर में जाता है कि कही लोगों को तो आज भी तुलसी उतारना तक यह थे तुलसी का दल के सुतारा जाता है कि कई जगह तुलसी के क्यारे के नीचे शंकर जी का शिवलिंग रग भगवान शिवका जो जल जा रहा है वो उत्तर की और और हनमान जी को उत्तर में विराजमान करकर मुख दक्षण की और कर दिया है क्यों प्रवल दिशाओं में उत्तर और दक्षण महारत यह जो दो दिशा हैं इनको साधने के लिए कोई देवतप आगे नहीं आठा अगर इन दिशाओं को प LISAधने वाला है तो किवलेगर देवदी देव महादेव ही हो उसकता आलता हरन दरneवाला महांकाल ही हो सकता शंकर का ही एक उतार है अनमान जी मारा है रुद्र उतार है मर अनमान जी से कहा है तो भच्छन की और दिशा पर समालिए शिव जी कहते है मेरा जल जब उत्तर की और जाएगा तो इस दिशा को में समाल चिंता न करिये किसी लड़ता और लड़की का विवाह नहीं हो रहा है कि 30 साल हो गए 22 साल हो गए 34 साल हो गए लड़ता लड़की का विवाहा है बहुत टेंशन है months कोई मंगली है कोई मांगली के पर तीरह कम कोड़े एंधर पूर bet कोई मांगली थे कब मंगलने संबंद होई मीरा बहुत प्रयास करें चार विशा का इस्मर्ण करिए पूरा पश्ची मुत्तरदक्षिंगे हतेली पर आटे का दीप लगाईए घी भर लीजिए और चार बत्ति उसमें अलग-अलग रख लीजिए थोड़ा सा पीला चावल भल्दी में करकर उसमें डाल दीजिए जो लड़का लड़की का विवा करना उसी के हाथ में देना है और देव उठनी एका दशी के दिर जिजन देवता उठेंगे जिस जगहा पर तुल्सी सालीग्राम का आप उजन करते हो गन्य के नीचे इक के नीचे तुल्सी का क्यारा रख रख पूजन करते हो वा पर भगवान शिप और भगवान नरैन का नाम लेकर उस दिये को रधवा दीजिए और वहीं पर हल्दी का तिलक उस लड़का या लड़की का कड़ दीजिए और उसके हाथ में थोड़ी सी हल्दी लगा दीजिए मारा दाई महीने तीन महीने तो बाई